Hello friends, welcome back to my channel. तो स्वागत है आप सबका मेरे किचन rupali ki recipe में। तो आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ litti और chokha की recipe. litti और chokha यूपी और बिहार का जान होता है। तो अगर अभी तक आपने इस litti और chokha की recipe को ट्राई नहीं किया है तो एक बार ज़रूर ट्राई करें और हमेशा की तरह मेरी वीडियो को लाइक और मेरे channel को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो यहाँ पे हमने ले लिया है दो टमाटर और एक बैगन। litti जो है वो chokha के बिना बिल्कुल अधूरा होता है। तो यहाँ पे हम बैगन और टमाटर को पका लेंगे। तो यहाँ पे अब आप थोड़ी देर के बाद देख सकते हैं कि बैगन और टमाटर हमारे थोड़े थोड़े पक चुके हैं। तो टमाटर हमारे पक चुके हैं तो टमाटर को हम उतार लेंगे। बैगन अभी हमारे नहीं पके हैं, अभी ये थोड़े से और पकेंगे। तो बैगन को हम पकने के लिए छोड़ देंगे थोड़ी देर तक और। तो यहाँ पे हमने बैगन को थोड़ी देर तक और पका लिया था। तो अब आप देख सकते हैं कि बैगन हमारे बिल्कुल अच्छे से पक चुके हैं। तो अब हम यहाँ पे गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और बैगन को हटा लेंगे और अब हम इसे यहाँ पे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो बैगन और टमाटर को हमने यहाँ पे ठंडा होने के लिए छोड़ दिया था। तो बैगन और टमाटर हमारे यहाँ पे अच्छे से ठंडा हो चुका है। तो अब हम यहाँ पे टमाटर के छिलके को हटा लेंगे। तो यहाँ पे हमने टमाटर के छिलके को हटा लिया है और बाकी के जो बचे हुए टमाटर और बैगन है उसके भी छिलके हम हटा लेंगे। और अब हमने यहाँ पे बैगन और टमाटर के छिलके को हटा लिया है। तो अब हम इसे एक अलग बाउल में डाल देंगे। और अब हमने यहाँ पे ले लिया है हरी मिर्च, हरे धनिया की पत्ती और लहसुन, सबको बारीक काट लिया है। तो अब हमने जो टमाटर और बैगन को छील करके रखा था उसमें हम डाल देंगे लहसुन को, हरी मिर्च को और धनिया पत्ती को। सभी चीज़ों को डालने के बाद अब हम यहाँ पे डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। और नमक डालने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे सरसों का तेल। आप इस chokha में सरसों का तेल ही डालें क्योंकि इससे टेस्ट और भी बढ़ जाता है। तो सारी चीज़ों को डालने के बाद अब हम एक मैसर ले लेंगे। आप चाहो तो इसे हाथ से भी इस chokha को मैश कर सकते हो, लेकिन मैं इसे यहाँ पे मैसर की हेल्प से इसे मैश कर लूँगी chokha को। तो यहाँ पे हमने जो बैगन और टमाटर पका करके रखे थे उसे अच्छे से मैश कर लिया है। तो अब हम इसे साइड रख देंगे और अब हम आटा गूँथ लेते हैं litti के लिए। तो यहाँ पे हमने आटे को गूँथ लिया है और अब हमने एक बाउल में ले लिया है चने का सत्तू और इसमें हम डाल देंगे बारीक कट किए हुए हरी मिर्च। और हरी मिर्च को डालने के बाद अब हम यहाँ पे डाल देंगे बारीक कट किए हुए लहसुन। आप लहसुन और बारीक मिर्च को कूट करके डालें तो इसमें और भी अच्छा टेस्ट आता है। तो यहाँ पे हमने लहसुन और हरी मिर्च को डाल दिया है। तो अब हम डाल देंगे यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक। और अब हम इसमें डाल देंगे सरसों का तेल। और तेल डालने के बाद अब हम यहाँ पे इसमें डाल देंगे हरे धनिया की पत्ती। और सभी चीज़ों को डालने के बाद हम सत्तू को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने सत्तू को अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब हम चलते हैं litti बनाने के प्रोसेस में।
तो यहाँ पे हमने जो आटा गूँथ करके रखा था उसमें से थोड़े से आटे को ले लिया है और आटे को लेने के बाद हमने उसे हाथों से इस तरह से कटोरी का शेप दे दिया है और अब हम इसमें डाल देंगे चने का सत्तू जो हमने मिक्स करके रखा था। और इसमें चने के सत्तू को डालने के बाद हम सत्तू को अच्छे से प्रेस करेंगे, जिससे कि सत्तू हमारे बाहर ना आए। और इसे सत्तू को हाथों से अच्छी तरह से प्रेस करते हुए हम इसे एक राउंड शेप दे देंगे। तो यहाँ पे हमारा एक litti बन करके तैयार हो चुका है। इसी तरह से हम बाकी litti को भी बना लेंगे। और अगर अभी तक आपने मेरे channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे channel को ज़रूर सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को भी लाइक करें ताकि मैं आपके लिए और भी अच्छे अच्छे वीडियो बनाती रहूँ। तो यहाँ पे हम दूसरे litti को भी उसी तरह से बना लेंगे। तो यहाँ पे अब हमने दूसरे litti को भी बना लिया है और बाकी के litti को भी हम इसी तरह से बना लेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने सारे litti को बना लिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमने सारे litti को तैयार कर लिया है और अब हमने यहाँ पे एक पैन ले लिया है, इसमें ही हम litti को सेकेंगे। आप चाहो तो इसे आग पर भी पका सकते हो, लेकिन मैं इसे आज आग पर नहीं पका रही हूँ, मैं आपको इस पर ही पका करके दिखाऊँगी। और बहुत अच्छे से इस पर भी litti पक जाते हैं और बहुत ही अच्छी लगती है, टेस्ट में कोई भी डिफरेंस नहीं आता है। तो यहाँ पे जैसे ही ये पैन हमारा गर्म हो जाएगा तो हम इसमें सारे litti को डाल देंगे। तो हमने सारे litti को डाल दिया था, तो अब हम इसे बीच-बीच में पलटते रहेंगे। तो आप देख सकते हैं कि एक साइड से litti हमारा थोड़ा-थोड़ा पक चुका है, तो अब हम इसे दूसरे साइड पलट देंगे ताकि दूसरे साइड से भी हमारे litti अच्छी तरह से पक जाए, किसी भी साइड से ये कच्चा ना रहे। तो हम इसे पलट करके चारों तरफ से अच्छी तरह से सेक लेंगे पलट पलट करके। और अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ऑलमोस्ट litti हमारी पक चुकी है। तो जिस साइड से नहीं पकी है उस साइड से हम इसे पका लेंगे और थोड़ी देर तक और पका लेने के बाद अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे litti हमारी बिल्कुल अच्छे से पक चुकी है, कहीं से भी ये कच्ची नहीं है। तो आप देख सकते हैं कि कितने अच्छे से litti यहाँ पे हमारी पक चुकी है। हमें आग जलाने की, ज़्यादा तामझाम करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ी, आसानी से हमारी litti पक चुकी है। तो यहाँ पे हमने सारे litti को उतार लिया है और अब हमने यहाँ पे घी ले लिया है, तो घी में हम डिप कर देंगे litti को, क्योंकि घी के बिना अधूरा है litti. तो यहाँ पे हम घी में डुबो देंगे अच्छे से litti को। और यहाँ पे हमने litti को सर्व कर लिया है आलू बैंगन के चोखे के साथ और हरे धनिया की चटनी के साथ। और अब हमारा यहाँ पे गर्मा गर्म litti और chokha बन करके तैयार हो चुका है। तो मुझसे तो बिल्कुल वेट नहीं हो रहा है, मैं जा रही हूँ इसे खाने। और आप भी इस मेरी इस recipe को एक बार ज़रूर ट्राई करें। और अभी तक आपने मेरे channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे channel को सब्सक्राइब।